The daily बस के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे मैसेजिंग की दुनिया के भविष्य की, व्हाट्सएप में Meta AI का इंटीग्रेशन। अगर आप इस नए फीचर के बारे में जानना चाहते हैं या इसका बेहतर इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो यह एपिसोड आपके लिए है। और हमारे साथ हैं टेक एक्सपर्ट धीरन, स्वागत है आपका।
धन्यवाद। यहाँ आकर अच्छा लग रहा है और इस नए फीचर के बारे में बात करने के लिए मैं उत्साहित हूँ।
सबसे पहले Meta AI क्या है और यह व्हाट्सएप में कैसे इंटीग्रेट किया जा रहा है?
Meta AI Meta द्वारा विकसित एक एडवांस्ड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्लेटफॉर्म है, जिसे यूजर्स के एक्सपीरियंस को और बेहतर बनाने के लिए डिजाइन किया गया है। व्हाट्सएप में यह एआई यूजर्स को अधिक प्रभावी ढंग से इंटरैक्ट करने में मदद करता है, चाहे वह ऑटोमेटेड रिस्पॉन्स हो, चैट्स को ऑर्गेनाइज करना हो या मैसेजिंग के दौरान स्मार्ट सुझाव देना हो।
यह तो बहुत ही पावरफुल लगता है। एक आम यूजर के लिए वे अपनी डेली व्हाट्सएप चैट्स में Meta AI का उपयोग कैसे शुरू कर सकते हैं?
यह बहुत ही आसान है। Meta AI बैकग्राउंड में काम करता है, लेकिन इसे मुख्य रूप से दो तरीकों से इस्तेमाल किया जा सकता है, चैटबॉट्स और स्मार्ट रिप्लाइज। Meta AI द्वारा पावर्ड चैटबॉट्स टास्क्स को ऑटोमेट करने में मदद करते हैं, जैसे कि रिमाइंडर सेट करना या बिजनेस में पूछे जाने वाले सवालों के जवाब देना। व्यक्तिगत उपयोग के लिए स्मार्ट रिप्लाइज क्विक सुझाव देते हैं, जिससे बातचीत और सुगम हो जाती है। जरूर।
दिलचस्प। क्या आप एक उदाहरण दे सकते हैं कि कोई व्यक्ति अपने दैनिक रूटीन को मैनेज करने के लिए Meta AI का उपयोग कैसे कर सकता है?
मान लीजिए कि आपके पास आज का दिन बहुत बिजी है। आप व्हाट्सएप पर एक चैटबॉट का उपयोग करके मीटिंग्स या टास्क्स के लिए रिमाइंडर सेट कर सकते हैं। बस एक कमांड टाइप करें, जैसे मुझे पाँच बजे ग्रोसरीज लेने की याद दिलाएं, और Meta AI बाकी सब संभाल लेगा। यह आपके दिन को शेड्यूल करने में भी मदद कर सकता है और इसे आपके कैलेंडर के साथ इंटीग्रेट कर सकता है।
यह तो सचमुच सुविधाजनक है। अब प्राइवेसी को लेकर हमेशा चिंता बनी रहती है। मेटा इसे व्हाट्सएप में कैसे एड्रेस कर रहा है?
बहुत अच्छा सवाल। मेटा ने व्हाट्सएप में मजबूत प्राइवेसी फीचर्स बनाए हैं। AI end to end encryption के साथ काम करता है, जिससे आपकी पर्सनल चैट्स प्राइवेट रहती है। Meta AI सुरक्षित तरीके से डेटा को प्रोसेस करता है और यूजर्स के पास यह कंट्रोल होता है कि वे कौन से फीचर्स एक्टिवेट करना चाहते हैं।
यह सुनकर अच्छा लगा।
चलिए, अंत में कोई टिप्स जो आप यूजर्स को देना चाहेंगे ताकि वे व्हाट्सएप में Meta AI का पूरा लाभ उठा सकें?
बिल्कुल। सबसे पहले सेटिंग्स में जाएं और देखें कि आप Meta AI को कैसे कस्टमाइज कर सकते हैं। स्मार्ट रिप्लाईज को एनेबल करें और रूटीन टास्क्स के लिए चैटबॉट्स का इस्तेमाल करें। साथ ही अपडेट्स पर ध्यान दें, मेटा लगातार एआई को बेहतर बना रहा है, इसलिए नए फीचर्स आते रहेंगे।
शानदार जानकारियां। आज हमारे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद और इस एक्साइटिंग फीचर पर रोशनी डालने के लिए। तो आज का एपिसोड यहीं समाप्त होता है।
मेरा भी धन्यवाद। हमेशा टेक पर बात करना मजेदार होता है।
अगर आपने अभी तक व्हाट्सएप पर Meta AI का इस्तेमाल नहीं किया है तो इसे ज़रूर आजमाएं, शायद यह आपकी ज़िंदगी को थोड़ा और आसान बना दे। अगली बार तक टेक सेवी बने रहें।
A futuristic interface with Meta AI integrated into a messaging app like WhatsApp, showing chatbots and smart replies in action, with sleek, minimalist design elements and glowing effects. A person interacting with Meta AI through a smartphone, with holographic-like icons representing AI features such as automation, reminders, and smart suggestions, all in a modern tech-savvy environment. A vibrant digital landscape where Meta AI is visualized as a glowing, intelligent entity, seamlessly managing tasks like setting reminders and organizing chats, with a sleek and futuristic aesthetic. An abstract representation of Meta AI connecting to various devices, including smartphones and smart home gadgets, in a smooth, flowing digital network with bright neon lights and futuristic vibes. An artistic depiction of Meta AI working behind the scenes in a messaging app, visualized as a series of glowing lines and symbols that represent automation, intelligence, and privacy protection.